कैसे तामीर हुए महल कैसे खिश्ट हुए संग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग कैसे तामीर हुए महल कैसे खिश्ट हुए संग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग कुछ अपनी तारिखें और कुछ वजूद पर करें नजर कहां से कौन हैं हम हर हुदूद पर करें नजर वक्त के साथ साथ कैसे लड़ी वक्त ने है जंग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग कहते हैं गुजरा हुआ वक्त अपने पीछे एक मुकमल तारीख और तजर्बों का सरमाया छोड़ जाता है आज हम कुछ ऐसी ही दास्तानों का जिक्र करेंगे जो दिली शहर की अर्ज पाग जमीन की तहों में दफन है ये तमाम हकिकतें इनसानी वजूद से लेकर उसकी एक जगह से दूसरी जगह डेरा डालने की फितरत और सफर का दस्ताविजी नमूना है दिली कैसे वसी यहां इनसान ने पहली बार कैसे कब और क्यूं डेरा डाला यहां वक्त के साथ साथ कैसे सल्टनतों का अफ़ताब तलू और गुरूब हुआ आएए वक्त की तहों के नीचे खरमोश पड़े इन सभी सबूतों और सवालों को खंगालते हुए हम अपनी इस दिली का सफर शुरू करते हैं डेली एक बू कलमों खुबसूरत कुल दस्ता है जिसमें कई हजार साल की तारीख और तहसीब बाहम गुथी हुई है डेली पर हुकूमत करने वाली कौमों और सल्तनतों के बाकी मानदा आसार इस बात का सुबूत है कि ये शहर कितना पुरौनक है और इसने सदियों तक कितने सियाहों की तबज्जोहात को अपनी तरफ खीजे रखा वाकई देली का तहजीबी सिलसला काफी वसी, मुसलसल और बहुत ज्यादा पुरकशिश और दिल्चस्प है मजमुई तोर पर देली एक मुसलस जैसा है जिसके मखरबी सिम्त में अरावली पहाड है और शिमाल से जनूब में बहती जमना नदी मश्रिक की तरफ है इस शहर की आबादी पत्थर के एहस से शुरू होती है और फिर बकिया लोग तारीख के दौरानिया में यहां आबाद रहे देली कदीम, एहदेवस्ता और एहदेजदीद का एक मुनफरिद संगम है इसके पुर शौकत आसार पिछले तकरीबन एक हजार साल के मुतालिक के लिए बेहतरीन जरिया है इनके जरिये देली के दारूल हुकूमत की हैसियत हर जमाने में वाज़े होती है मुखतलिफ सल्तनतों ने अपने दारूल हुकूमत यहां तामीर किये कुछ ने पहले से मौजूद शहर में कमी और इजाफा किया और कुछ ने नए शहर बसाए तकरीबन आठ से पंधरा मकामात ऐसे हैं जहां नए शहर बनने के आसार मिले हैं इंदर पत के अलावा देलिका के मकाम पर अनंगपुर जुबात में लाल कोट कहलाया और उसके बाद पिला राय पिथोरा के नाम से मशूर इप्तिदाई एहद वस्ता का शहर है तकलकाबाद और कोटला की बनियादें सल्तनत एहद में रखी गई बाद में मुगल एहद में शाजहानाबाद और जदीद एहद में नई देली अंग्रेजों के जरिये बसाई गई इनके आसार और खंडरात में किले, महलाद, गुमबद, खानकाहें, महमान खानें, बावडियां, यादकारें, और बाजार शामिल हैं, साथी मकामी लोगों की रियाहिश काहें भी शामिल हैं, इस दस्तावेजी सिल्सले के जरिये हम आपको एक दिल्चस्प सेर पर ले जाएंगे, जिसमें आप पदीम जमाने से लेकर आज तक जबके देहली गलोबलाइजेशन के मुझारे से अजिश मामूर हो रही है, देहली के मुखतलिफ रंगों को देखेंगे, हम आपको देहली को देखने और परतने की दावत देते हैं, इसके सिर्फ मारूफ सियाहती मराकस के जरिये नहीं, बलके कम मारूफ लेकिन इस दरजे के पुरकशिश तारेखी मकामात के जरिये, जो देहली के मुखतलिफ इलाकों में वाके हैं, एक हंगामा खेस शहर की कहानी, जो जिन्दगी के मुखतलिफ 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 तमद्दुन से माला माल है, और जो हिंदुस्तान का दिल कहलाता है, देहली में तबियाती तब्दीली का एक तबील और पेचीदा दोर रहा है, इसमें इनसानी जिन्दगी की शुमूलियत बहुत बात की है, देहली का माजी गदीम जमाने में दफन है, आर्केलाजी में इनसान की गदीम तारिख का मुताला किया जाता है, हिंदुस्तान में इसका आगाज 18 सदी में हुआ था, पहले नौादरात को जमा करना शुरू किया गया, फिर बतदरेज नौादरात जमा करने से आगे बढ़कर आर्केलाजी का फन इजात हुआ, बीज़ी सदी में ये मौदू यूनिवरस्टियों और निसाब में भी शामिल हो गया, के गर्बु जवार में आबाद हुई, शिमाली हिंदूस्तान के एक एहम आभी वसीले, यानि दर्याए सिंध और गंगा और इनकी दीगर मौविन नदियों के दर्मियान था, ये इलाका गंगा और इसकी मौविन नदियों के बहाव से पैदा, अक्सर वसी मैदानों के दर्वाजे पर वाके है, अरावली सिलसला हिंदूस्तान का कदीम तरीन पहाड़ी सिलसला है, एक जमाने में ये बड़ा पुर्शिकोह था, लेकिन वक्त और मौसमों की तब्दीली के बावजूद, आज भी राजेस्थान के माउंट आबू में इसकी बुलंदी 1722 मीटर है, अलबत्ता देली में इसकी बुलंदी जमना की सतह से 2.5 मीटर से लेकर 90 मीटर तक है, दर्मियान से होता हुआ, शिमाली मश्रक की तरफ जाता है, और वजीराबाद में जमना के दाएं किनारे पर खत्म होता है, इस पहाड़ी बुलंदी के चार हिसे हैं, जंगल और पहाड़ों के पार मश्रक की तरफ जमना नदी है, जिसका पानी साल भड देली में पहता रहता है, जमना का बहुआ शिमाल मश्रक में 100 किलो मीटर से ज्यादा और जनूब तकन में 40 किलो मीटर से ज्यादा तबदील हुआ है, और फिर बातद्रीज इसका रुख मश्रक की तरफ तबदील हो गया और वो मौजूदा रुख पर आ गई, गर्मियों में इसकी गहराई ज्यादा नहीं होती, लेकिन बरसात में ये देली के लिए सेलाब का खत्रा बन जाती है, जमना नदी अपना खास मिज़ाज रखती है, इसने माजी में अपने बहाव में कई बार तबदीली की, इसकी वज़ा से देली सेलाब और सलजलों की जद में है, सेटलाइट के तज्जिय के जरिये मालूम हुआ है, कि कमसकम छै आवी जखायर यानि नजफकार, सूरजकुंड और भटकल जील जमना नदी की वज़ा से हैं, ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जिन से पता चलता है, कि ये नदी चार हजार साल पबल जुनूबी देली की पहाड़ी के पास से बहती थी, और फिर बातगरीज इसका रुख मश्रिक की तरफ तबदील हो गया, और वो मौजूदा रुख पर आ गई, जहां तक देली के अब्तदाई कदीम और जमाने तारीख का तालुख है, हम कह सकते हैं कि जवाहलाल नहरू यूनिवस्टी के कैमपस में पत्थर के एहद की साइट के मिल जाने से, और 1991-92 में इस लाखे में खुदाई की बुनियाद पर अनंगपुर में खुदाई का काम हुआ और अब्तदाई पत्थर के जमाने के एचूलियन आज़ारों की एक बड़ी तादाद मिली है। इनकी बुनियाद पर देली का तालुक पत्थर के एहद से सावित हो जाता है। पानी, हवा और आसपास बड़ी तादाद में जंगलाती जिंदगी हो ताके सेलाव या सूखा पढ़ने के हालात में वो अपनी जिंदगी की बगा की जद्दो जहद कर सके। पत्थर के एहद के बहुत से आसार देली में मिले हैं जो जमना नदी के किनारे और अरावली पहार से फूटने वाले चश्मों के किनारे थे। जनूबी देली में ये चश्में वल्लबगड़ इलाके में मश्रिक की तरफ बहते हैं। इनमें एक बहुत एहम भुरिया नाला है जो अनंगपुर के पास मश्रिकी सिम्त में बहता है और जमना नदी में मिल जाता है। अगर्चे पुराने चश्में ज्यादा तर खत्म हो गए और जो बापनी हैं वो साहिलों और चश्मों के बनने की वज़ा से अपने माजी का धुनला नक्ष है। रिगवेज सहिंता के मताबिक जमना का नाम यामी नाम से निकला है जो दरहसल धर्म और मौत के देवता यम की बहन का नाम है। यमना का दूसरा नाम कालिंदी भी है। गदीम मंदिरों में जब जमना और गंगा की तस्वीरे बनाई जाती थी तो जमना को हमेशा काला दिखाया जाता था। गदीम दस्ताविजास से लेकर बरतानवी एहद के गजिश्ट तक से ये अंदाजा होता है कि जमना नदी में मगर मच और घड़ियाल बकस रख थे और इस एदवार से इसमें मचलियां भी बहुत रही होंगी। उस जमाने में देली में घने जंगलात होंगे जिसमें मुख्तलिक तरहा की जंगलाती जिंदगी होगी। बटेर, तीतर और मुख्तलिफ तरह के साप कसरस से रहे होंगे। यहां पर बसने वाले इनके शिकार पर अपनी गुजर बसर करते होंगे। पत्थर का जमाना दस लाक साल कबल का है। यानि जदीद इनसान की तरकी करने से पहले का जमाना उस जमाने में खाना फराहम करने के लिए पत्थर के आज़ार और दूसरे तरीके अख्तियार किये जाते थे। लेकिन तारीख के उस मोड पर भी इंडिया में लोग रहते थे। साइंसी इस तरह में इनको होमो एरिक्टस यानी मकान बनाने वाले लोग कहते हैं। ये सीधे खड़े होकर चलते थे, खाने के लिए शिकार और अपनी जमीनों की बड़ी लगं से हिफाज़त करते थे। इनकी खासी जहनी तरकी हो चुकी थी और वो समझ गय थे कि खाने और पानी के बगएर वो जी नहीं सकते। और साथी मैयारी जाए रिहाईश वही हो सकती थी जो पीने के पानी के करीब हो। और इतनी उचाई पर हो जहां से वो किसी भी मुदाखलतकार की हरकत को देख सकें और अपना दिफा कर सकें। और ज्यादा खतरनाक दुश्मन होने की सूरत में किसी महफूज मकाम पर चले जाएं। वो आख के बारे में भी जानते थे। पत्थर के खाम औजार बनाया करते थे और शिकार या दूसरे कबीले के लोगों को गतल करने के लिए उनका इस्तिमाल करते थे। इन असबाब से वो अरावली पहाडों पर रहने पर मजबूर हो गए। लेकिन जल्द ही उनको एक ज्यादा खतरनाक ज्यादा शुरा पुश्ट और दूसरे बर्रे आजम से सफर करके आने वाले दुश्मन का सामना करना पड़ा जो उनके मुकाबले में जिसमानी और दिम श्रिक्रेशिया की तरफ हिजरत हुई। ये बड़े अजमों हौसले वाले नाकाबल शिकस्त तवनाईयों और उम्मीदों के हामिल थे। इन्होंने अपने लोगों की कयादत गयर मालूम जगों की तरफ की। इनके दिल उम्मीदों से भरे हुए थे कि एक दिन वो अपने खौबों की सर्जमीन पहुँच जाएंगे जहां वो आराम से रह सकेंगे जहां पानी के चश्मे हूं और जहां जंगली जानवर शिकार के लिए मिल सकें। गरीब 74,000 साल पहले एक तूफान ने एशिया को हिला डाला और पूरी दुनिया को पहली बार बुरी तरह मतासिर कर दिया 32,000 किलोमीटर इंडिया से दूर जदीद इंडोनेशिया में टूबू पहाड गैसों गजब से फट पड़ा कि आज तक इनसानों ने ऐसा मनजर ना देखा होगा इससे जबरदस्त लावा निकला और इसके सबब राख और मुखतर बारिश ने पूरे माहौल को आल खौफनाक मसाबकत हुई क्योंकि इंडिया की सर्जमीन सहरा में बदल गई और यहां जिंदगी नहाय दुश्वार हो गई इस कश्मा कश्मे नए बाशिंदे यानि हमारे आबाओ अश्दाद जीते और इनको इंडिया और दुनिया के दूसरे हिस्सों में गुजर बसर के मवाके मिले योरोप और जुनुबी अफ्रेका में पत्थर के जमानी की रॉक पेंटिंग यानि चट्टानी तस्वीर कशी की वाजी अलामते मौजूद हैं इन में जानवरों की तस्वीरें बकसरत हैं और बाज तस्वीरों में शिकार की रुसुमात का जिक्र है हिंदुस्तान में ऐसे रॉक पेंटिंग की निशानिया बहुत कम हैं शायद इसकी वज़ाई ये है कि मुल्क में ज्यादा तर पेंटिंग वक्ते साथ बरबाद हो गई पत्थर के जमाने के ये लोग जिनको माहरीन उलूम इंसानी जमाती सोसाइटी कहते हैं इन में कमोबेश सौ लोगों की एक जमात होती थी ये लोग खाना बदोश किस्म के हुआ करते थे जो शिकार और घजाई पौदों के एतबार से अपनी जगा को बदलते रहते थे इस जमात के लोग रिश्टों से बंदे होते थे जमात के अंदर इसको दस्तियाब वसाइल पर किसी एक फर्द का कब्सा नहीं होता था जमात के लोगों का रवया ताकत नहीं बलकि रुसूम और इखलाक वगेरा की बन्याद पर तैह होता था इस दौर में देहली की कुलाबादी का चंद हजार नफूस पर मुझ्तमिल होने का अंदाजा किया जा सकता है than few thousand people. और देली युनिवसिटी के मेन गेट के पास पहाड़ी चोटी पर है। इसके बाद दूसरे मशूर अर्कियोलोजिस्ट एच डी संकालिया ने सन 1974 में देली की पहाड़ी चोटियों से दूसरे ऐसे ओजार दर्याफ्त किये जिनका तालुक पत्थर के एहस से था। फिर 1984 में B.M. पांडे ने एक बहुती तरकी आफ़ता हाथ की कुलहाड़ी दर्याफ्त की। थोड़ी देर को तो मुझे अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं आया। लेकिन फिर ये सोच कर कि जवालाल नेरु यूनिवस्टी से हिजरी एहद के नमूने पहले भी मिल चुके हैं मैंने अपनी हैरत कम की। मुझे जो आजार मिला ये बहुत खुबसूरत तराशी हुई हद कुलहाड़ी है। कहते हैं इनसान की जिन्दा रहने की जत्व जहद मसलसल कोशिशों और उसकी जरूरतों से ही सलतनत, मुलक, शहर और गली कूचों में रौनक और रवानगी पैदा होती है। दिली के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ होगा। ये शहर जो हजारों बरसों की तारीख अपनी फसीलों और मिट्टी में समेटी बैठा है। कई तहजीबों से वाबस्ता है इस मिट्टी, इस शहर और इस जमीन को हम फिर से खंगा लेंगे कुछ नए सबूतों और दलाइल के साथ। कैसे तामीर हुए महल कैसे खिष्ट हुए संग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग कैसे तामीर हुए महल कैसे खिष्ट हुए संग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग कुछ अपनी तारिखें और कुछ वजूद पर करें नजर कहां से कौन हैं हम हर हुदूद पर करें नजर वक्त के साथ साथ कैसे लड़ी वक्त ने है जंग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग कैसे तामीर हुए महल कैसे खिष्ट हुए संग आईए जानते हैं शहर दिली के बदलते रंग झाल झाल